Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ तिल की चिक्की की रेसिपी। ये चिक्की खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। टेस्टी होने के साथ साथ ये हेल्दी भी है, क्योंकि तिल और गुड़ हमारी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहते हैं, इसलिए हमें तिल और गुड़ का सेवन सर्दियों में ज़रूर से करना चाहिए। तो आइए फ्रेंड्स, रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं एक चिक्की आपको तोड़कर दिखा देती हूँ कि ये कितनी खस्ता क्रिस्पी बनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप भी ऐसे ही खस्ता क्रिस्पी चिक्की घर पर बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, कम इंग्रेडिएंट के साथ और कम समय में। तो आइए बिना देरी के रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए, तिल की चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर एक कढ़ाई को गर्म करेंगे और इसमें डालेंगे एक बोल सफ़ेद तिल। तिल को हमें लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से भून लेना है जब तक ये लाइट ब्राउन कलर के ना हो जाएं। तिल भूनते समय आप इन्हें लगातार चलाते जाएं, बीच में बिल्कुल ना छोड़ें, क्योंकि तिल बहुत ही जल्दी जलना स्टार्ट हो जाते हैं, जिस वजह से आपकी चिक्की का टेस्ट ख़राब हो सकता है। तो देखिए, मुझे तिल को भूनते हुए करीब तीन से चार मिनट हो गई हैं। मैं इन्हें थोड़ी देर और ऐसे ही लगातार चलाती जाऊंगी। जब तिल भुनना स्टार्ट हो जाते हैं तो इनसे चटकने की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है, साथ ही ये फूलने लगते हैं। तो देखिए, तिल हमारे अच्छे से भुनकर तैयार हो गए हैं। इस स्टेज पर मैं गैस के फ्लेम को ऑफ करूंगी और इन्हें एक प्लेट में निकाल लूँगी। तिल को भूनने में मुझे यहाँ पर टोटल पाँच मिनट का समय लगा है। तो देखिए, तिल हमारे भुनकर तैयार हो गए हैं। अभी हम इन्हें साइड में रख देंगे और सेम कढ़ाई को साफ करके फिर से ले लेंगे। अभी मैं इसमें डालूंगी एक बोल गुड़, जिसे मैंने चाकू के साथ छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। गैस ऑन करेंगे और इसमें डालेंगे करीब दो चम्मच पानी। हमें गुड़ को लो मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए मेल्ट कर लेना है। तो देखिए, गुड़ हमारा मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। जैसे ही गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तभी मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच देसी घी। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गुड़ के मेल्ट होने के बाद हमें गुड़ को करीब पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से पका लेना है।
जैसे ही आपको लगे कि गुड़ का कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है और गुड़ हमारा गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है, तभी हम इसे चेक करेंगे। इसे चेक करने के लिए यहाँ पर मैंने एक बोल में पानी लिया है। गुड़ की कुछ ड्रॉप्स इसमें डाल देंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम चेक करेंगे। तो देखिए अभी गुड़ हमारा काफ़ी सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं। तो मतलब हमें गुड़ को थोड़ी देर और पका लेना है। करीब दो मिनट और मैं इसे लगातार चलाते हुए पका लूँगी। उसके बाद फिर से सेम प्रोसेस को रिपीट करूँगी। गुड़ की कुछ ड्रॉप्स पानी में डालकर उसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम चेक करेंगे। तो देखिए गुड़ अभी हमारा सॉफ्ट तो नहीं है, लेकिन अभी ये खींचने से रबड़ की तरह खींच रहा है। तो मतलब गुड़ हमारा अभी भी पककर तैयार नहीं हुआ है। हम इसे थोड़ी देर और ऐसे ही चलाते जाएंगे और सेम प्रोसेस को फिर से रिपीट करेंगे। गुड़ के पकने की हर एक स्टेज मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है ताकि आपकी चिक्की फर्स्ट टाइम में ही अच्छी बनकर तैयार हो। ठंडा होने पर हम फिर से चेक करेंगे। तो देखिए अब हमारा गुड़ अच्छे से टूटने लगा है, मतलब हमारा गुड़ अच्छे से पककर तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं जब तक गुड़ इस स्टेज पर ना आ जाए तब तक आप उसे लगातार लो फ्लेम पर चलाते हुए पका लें। अभी मैं इसे एक बार अच्छे से चला लूँगी। अभी मैं इसमें डालूंगी करीब दो चुटकी बेकिंग सोडा। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। करीब आधी मिनट तक हम गुड़ को फिर से पकाएंगे। बेकिंग सोडा डालने से हमारी चिक्की क्रिस्पी बनी रहेंगी, वो ज़्यादा हार्ड नहीं बनेगी। तो बस अभी हम गैस के फ्लेम को ऑफ करेंगे और भुने हुए तिल को गुड़ के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ ही मैंने यहाँ पर लिया है करीब तीन से चार चम्मच मूंगफली, जिसको मैंने दरदरा कूट लिया है। ये टोटली ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो आप सिर्फ तिल से भी ये चिक्की बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए मिक्सचर हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसके लिए यहाँ पर मैं प्लेट को घी के साथ अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। ये प्रोसेस आप स्टार्टिंग में भी कर सकते हैं। ग्रीस प्लेट में हम तिल और गुड़ के मिक्सचर को डाल देंगे।
ये प्रोसेस फ्रेंड्स आपको जितना जल्दी हो सके कर लेनी है, क्योंकि मिक्सचर हमारा बहुत जल्दी जमना स्टार्ट हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर सेम स्पैचुला से फैलाने में इसे मुझे थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है, इसलिए मैं इसके लिए एक अलग स्पैचुला का इस्तेमाल करूँगी, जिसे मैं घी के साथ अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। इसके साथ मैं इसे अच्छे से फैला लूँगी। आप चाहें तो बेलन को घी के साथ ग्रीस करके भी इसे ईजिली बेल सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे प्लेट में अच्छे से फैला दिया है। गर्म में ही फ्रेंड्स हमें इसे चाकू के साथ इसके पीसेस कट कर लेने हैं, क्योंकि ठंडा होने के बाद हम इसके पीसेस कट नहीं कर पाएंगे। कट करने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे जब तक कि ये अच्छे से रूम टेम्परेचर पर ना आ जाए। जब ये अच्छे से रूम टेम्परेचर पर आ जाएगा उसके बाद हम इसे प्लेट से अलग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर चिक्की को रखे हुए करीब आधा घंटा हो गया है और ये अच्छे से प्लेट से अलग हो रही हैं, आप देख सकते हैं। देखा फ्रेंड्स आपने, आप भी इसे घर पर आसानी से कम समय, कम इंग्रेडिएंट और कम मेहनत के साथ बना करके तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो इन्हें स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इसे बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। अगर आप मेरे बताए गए टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करते हैं तो आपकी चिक्की फर्स्ट टाइम में ही ऐसे ही खस्ता क्रिस्पी करारी बनकर तैयार होगी। अगर फ्रेंड्स ये रेसिपी आप ट्राई करते हैं तो अपनी कीमती फीडबैक मेरे साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। मुझे आपकी कीमती फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। मैं आपसे जल्द ही मिलूंगी एक और नई रेसिपी के साथ। आज की रेसिपी देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.